सुप्रभात। हमने पिछले लेक्चर में देखा था अनोखे राष्ट्रपति इस पाठ की शुरुआत और काफ़ी हद तक हमने वह पाठ पूर्ण किया था। आज उसके आगे हम शुरू करते हैं। उससे पहले आज का सुविचार। उम्मीदों से बंधा एक जिद्दी परिंदा है इंसान, जो घायल भी उम्मीदों से हैं और जिंदा भी उम्मीदों पर है। अर्थात मनुष्य जो है वह उम्मीदों पर, आशाओं पर जीता है और उसकी उम्मीदें जो बहुत बड़ी बड़ी उम्मीदों से वह घायल होता है और जिंदा भी उम्मीदों पर। यानी क्या कि ये मनुष्य जीता है इसीलिए कि उसे उम्मीद है ये मुझे मिलेगा, ये होगा, इस पर ये आशाएँ उसके मन में है और इन आशाओं पर, उम्मीदों पर वो जीता है। और बड़ी बड़ी आशाओं के कारण वह पूर्ण न होने से भी वह घायल होता है, मायूस होता है। तो चलो हम देखते हैं पाठ के आगे। उससे पहले हमने देखा था राजेंद्र बाबू का वर्णन, उनकी वेशभूषा, वह कैसे रहते थे, उनके किस तरह से उनके कपड़े परिधान वह करते थे, ये सब बातें हमने उनका बाहरी वर्णन, मतलब मुखाकृति कैसी थी, कैसे उनके बाल, कैसे उनका चेहरा, यह सब हमने देखा था। और वैसे उनके वेशभूषा में जो ग्रामीणता, भारतीय ग्रामीणता दिखाई देती थी, वह स्पष्ट रूप से थी। अब आगे उनकी वेशभूषा की अस्त व्यस्तता के साथ उनके निजी सचिव और सहचर भाई चक्रधर जी का स्मरण अनायास हो आता है। जब मौजों में से पांचों उंगलियां बाहर निकलने लगती, तब जब जूते के तले पैर के तलवों के गवाक्ष बनने लगते, जब धोती, कुर्ते, कोट आदि का खद्दर अपने मूल ताने बाने में बदलने लगता, तब चक्रधर इस पुरातन सज्जा को अपने लिए सहेज लेते। उन्होंने वर्षों तक इसी प्रकार राजेंद्र बाबू के पुराने परिधान से अपने आप को प्रसादित कर कृतार्थता का अनुभव किया था। मैंने ऐसे गुरु शिष्य या स्वामी सेवक अब तक नहीं देखे। महादेवी वर्मा जी हमें उनके साथ साथ उनके मतलब राजेंद्र बाबू के जो सचिव थे उनके बारे में भी कि उन पर भी राजेंद्र बाबू का असर वो किस तरह से सामान्य रूप से रहते थे, इसका यहाँ जिक्र किया है। यहाँ बताया कि उनकी वेशभूषा की अस्त व्यस्तता के साथ उनके निजी सचिव यानी राजेंद्र बाबू के हमने देखा था कि वे अपने कपड़ों के बारे में इतने सजग नहीं थे, उनकी धोती या उनके जो कोट थे, उनकी टोपी, ये सब बातें वह इतने ध्यान से नहीं देखते थे। ठीक है, भारतीयता यानी वह आयन किए हुए हैं, बहुत अच्छे कपड़े हैं, ऐसे उन्होंने कभी इसका ध्यान नहीं दिया। और उनके निजी सचिव यानी उनके सेक्रेटरी जो थे पीए, वे और सहज भाई चक्रधर जी सहचर यानी उनके साथ रहने वाले जो चक्रधर उनके भाई, उनका स्मरण अनायास यानी सहज रूप से हो आता है। जब मोजों में से, मोजे यानी आपके सॉक्स जो होते हैं वह पैर में पहनते हैं, तो मोजों में से पाँचों उंगलियाँ बाहर निकलने लगती, यानी मोजे वह इतने पहनते थे या इतने पुराने होने तक पहनते थे कि वह फट जाते थे और उससे बाहर से उनके पैर की पाँचों उंगलियाँ बाहर निकलने लगती, तब तक वह उन मोजों को पहनते थे। जब जूते के तले पैर के तलवों के गवाक्ष बनने लगते, गवाक्ष यानी खिड़की, यानी उनके जूते इतने घिस जाते थे, उनके सोल इतने घिस जाते थे कि पैरों के तलवे जो है वह ज़मीन को लगने लगते थे, यानी उसे छिद्र बन जाते थे, जैसे कि खिड़की बन जाती है वैसे इतने घिसने तक वह जूते वैसे ही पहनते थे। जब धोती, कुर्ते, कोट आदि का खद्दर अपने मूल ताने बाने में बदलने लगता, यानी उनके कुर्ते, उनकी धोती और खरदर अपने मूल आदि का खरदर यानी कपड़ा अपने मूल ताने बाने में बदलने लगता था। अपने मूल ताने बाने में यानी कैसे धागे, उसके धागे निकलने लगते थे। तब चक्रधर इस पुरातन सज्जा को अपने लिए सहेज लेता, यानी इतना पुराना हो जाने के बाद राजेंद्र बाबू उन कपड़ों को विश्राम देते थे, यानी रद्दी कर देते थे। तब ये चक्रधर उसे अपनाता था, यानी तब भी वह चक्रधर जो है वह उसे पहनने लगता था। यानी कितनी सामान्यता और कितनी गरीबी। उन्होंने वर्षों तक इसी प्रकार राजेंद्र बाबू के पुराने परिधान से अपने आप को प्रसादित कर कृतार्थता का अनुभव किया। प्रसादित करना यानी सुशोभित करना, यानी उन कपड़ों को पहनकर यहाँ उनकी भाषा देखो कि प्रसादित करना यानी उस कपड़ों को भी, ऐसे फटे हुए कपड़े पहनने के बाद भी वो अपने आप को गर्व महसूस करते थे। प्रसादित करना, प्रसादित यानी मेकअप जो हम कहते हैं, खुद को सुंदर बनाने के लिए हम पहनते हैं बहुत अच्छे अच्छे कपड़े या मेकअप करते हैं, तो उस तरह से यहाँ वे कपड़े पहनकर खुद को वह प्रसादित करता था, यानी उसमें वह कृतार्थता का अनुभव करता था, अपने आप को महान मानता था या उसे उसे बड़ा वह भावुक होता था, अच्छा लगता था उसे। मैंने ऐसे गुरु शिष्य या स्वामी सेवक अब तक नहीं देखे। ऐसे गुरु शिष्य महादेवी वर्मा जी कह रही है कि मैंने अब तक कहीं देखे नहीं है, इतने अच्छे वह उनका स्वभाव था, या जैसे उनके राजेंद्र बाबू वैसे उनके सचिव भी उसी प्रकार के थे, यानी उनके संपर्क में आने वाले व्यक्तियों पर भी उसका असर उस प्रकार से होता था। राजेंद्र बाबू के निकट संपर्क में आने का अवसर मुझे सन उन्नीस सौ सैंतीस में मिला, जब वे कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में महिला विद्यापीठ महाविद्यालय के भवन का शिलान्यास करने प्रयाग आए। उनसे ज्ञात हुआ कि उनके संयुक्त परिवार में पंद्रह सोलह पौत्रियों पौत्रियाँ हैं, जिनकी पढ़ाई की व्यवस्था नहीं हो पाई है। मैं यदि अपने छात्रावास में रखकर उन्हें विद्यापीठ की परीक्षाओं में बैठा सकूँ तो उन्हें कुछ विद्या प्राप्त हो सकेगी।
अब यहाँ बताया है कि राजेंद्र बाबू के निकट संपर्क में आने का अवसर महादेवी वर्मा को उन्नीस में मिला, जब वे कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में महिला विद्यापीठ महाविद्यालय के भवन का शिलान्यास करने प्रयाग आए थे। शिलान्यास करने यानी कौन शिला जो बिठाते हैं, वह उसे कहा जाता है। तो वह करने के लिए वह प्रयाग आए थे। प्रयाग में इनका विद्यापीठ, महिला विद्यापीठ था और उसे उनसे ज्ञात हुआ कि उनके संयुक्त परिवार में, संयुक्त यानी एकत्रित परिवार में पंद्रह सोलह पौत्रियाँ हैं, यानी बच्चों के बच्चे उन्हें पौत्रियाँ कहते हैं। तो सोल, पंद्रह सोलह है जिनकी पढ़ाई की व्यवस्था नहीं हो पाई है। अब इतने बड़े व्यक्ति लेकिन पढ़ाई की व्यवस्था नहीं कर पाए, चाहते तो वह आसानी से कर सकते थे। यानी अपने पद का अभी वह कांग्रेस के अध्यक्ष इतने बड़े ओहदे पर थे तो उन्हें एक फ़ोन करने के बाद कहीं भी या एक चिट्ठी लिखने के बाद कहीं भी उनकी व्यवस्था हो सकती थी, परंतु उन्होंने अपने पद का गलत इस्तेमाल कहीं नहीं किया या उसका उपयोग अपने निजी जीवन के लिए कहीं नहीं किया। इसीलिए उनके पंद्रह सालों जो पौत्रियाँ हैं जिनकी पढ़ाई की व्यवस्था हो नहीं पाई थी, मैं यदि अपने छात्रावास में रखकर उन्हें विद्यापीठ की परीक्षाओं में बैठा सकूँ तो उन्हें कुछ विद्या प्राप्त हो सकेगी। ये महादेवी वर्मा जी को कहने के लिए वह आए थे कि उन्हें वहाँ यानी एक साथ दो कार्य, वहाँ वह शिलान्यास के लिए भी और उसके साथ साथ महादेवी वर्मा को यह भी कहा कि यदि रिक्वेस्ट विनती की है उन्होंने कि उन्हें इस छात्रावास में रखकर उन्हें विद्यापीठ की परीक्षाओं में बैठा सकूँ तो उन्हें कुछ विद्या प्राप्त होगी। आदेश नहीं दिया है उन्होंने, उनकी नम्रता देखो कि इस तरह से ऐसे ही व्यक्ति जो आदरणीय बन जाते हैं, इतिहास में अपना वजूद कायम कर जाते हैं और सदा वंदनीय रहते हैं। तो यह बात यहाँ से स्पष्ट होती है कि राजेंद्र प्रसाद जी कितने नम्र होकर दूसरों से बात करते थे, कहीं भी घमंड या गर्व की जरा भी हमें स्थिति निर्माण होते हुए या यह दिखाई नहीं देता कि उन्हें बड़ा घमंड है, अपने पद का वह गलत इस्तेमाल कर रहे हैं।
उन्होंने पहले बड़ी, फिर छोटी, फिर उनसे छोटी के क्रम से बालिकाएँ मेरे संरक्षण में आ गई। उन्हें देखने प्रायः उनकी दादी और कभी-कभी दादा भी प्रयाग आते थे, यानी राजेंद्र बाबू, कभी-कभी राजेंद्र बाबू की पत्नी। तभी राजेंद्र बाबू की सहधर्मिणी के निकट संपर्क में आने का अवसर मिला। राजेंद्र बाबू की सहधर्मिणी यानी उनकी राजेंद्र बाबू की पत्नी के निकट संपर्क में आने का अवसर मिला। वे सच्चे अर्थ में धरती की पुत्री थी। वे साध्वी, सरल, क्षमामयी, सबके प्रति ममतालु और असंख्य संबंधों से की सूत्रधारिणी थी। यहाँ बताया है कि किस तरह से उन्होंने अपने साथ साथ अपने पत्नी जो है वह भी उसी प्रकार से उनका साथ निभा रही थी। उन्होंने भी कई अपने पति इतने बड़े ओहदे पर है तो उसका मैं लाभ क्यों ना उठाऊं, ऐसे कभी किया नहीं है। पहले यहाँ उन्होंने पहले ही बताया कि उन्हें उस छात्रावास में अपने पौत्रियों को पहले बड़ी फिर छोटी, ऐसे एक के बाद एक सभी वहाँ महादेवी वर्मा जी के निगरानी में वहाँ पढ़ने के लिए छात्रावास में यानी हॉस्टल वहाँ भेजा गया। उन्हें देखने प्रायः उनकी यानी हमेशा देखने के लिए, अपने पौत्रियों को देखने के लिए राजेंद्र बाबू की पत्नी आया करती थी। कभी-कभी राजेंद्र बाबू खुद प्रयाग आते रहे, आते थे। तभी राजेंद्र बाबू की सहधर्मिणी के निकट और तभी महादेवी वर्मा जी को उनके निकट आने का यानी राजेंद्र बाबू की पत्नी के नज़दीक आने का, उन्हें जानने का, समझने का मौका मिला। वे सच्चे अर्थ में धरती की पुत्री थी। धरती की पुत्री यानी सामान्य तौर पर जीने वाली, जो अपने भारत की नारी है, जो जिस तरह से बाकी सामान्य स्त्रियाँ जीती है वैसे यानी कई भी मेरे लिए इतने बड़े व्यक्ति है, उनकी पत्नी को आने जाने के लिए वैसे ही ठाट बाट गाड़ियों का पूरा जो हमें दिखाया जाता है कि पूरी की पूरी गाड़ियों का लगातार तांता लगा रहता है, उस प्रकार से कतार में सभी गाड़ियाँ वहाँ कहीं भी दिखाई नहीं देता। वह सच्चे अर्थ में धरती की पुत्री थी।
वे साध्वी यानी साधु की तरह सरल, बिल्कुल कहीं भी घमंड बातों में नहीं होता था। साधु जिस प्रकार से होते हैं वैसे साध्वी सामान्य वस्त्रों में पूरी तरह से सरल रूप से क्षमामयी, दूसरों को क्षमा करने की क्षमता उनमें थी। वह कभी किसी को डांटती नहीं थी। सबके प्रति ममतालु और असंख्य संबंधों की सूत्रधारिणी थी, यानी सबके प्रति ममता, प्रेम उनके मन में था और असंख्य संबंधों की सूत्रधारिणी, यानी असंख्य संबंध यानी राजेंद्र बाबू इतने ऊंचे ओहदे पर थे तो वह भी राजेंद्र बाबू की पत्नी भी कई रोल निभा रही थी, जैसे उनकी पत्नी, उसके बाद बच्चों की, उनके बच्चों की माता, तो यहाँ दादी, उसके साथ साथ आने वाले लोगों के लिए उनका आवभगत करना, उनके बारे में जानना या उनकी कोई समस्याएं वह समझना, ये सारी बातें वह देखती थी और इसीलिए कहा है कि कई रोल वह निभा रही थी। ससुराल में उन्होंने बालिका वधू के रूप में पदार्पण किया था। सम्राट जमींदार परिवार की परंपरा के अनुसार उन्हें घंटों सिर नीचा करके एकासन बैठना पड़ा था। परिणामतः उनकी रीढ़ की हड्डी इस प्रकार झुक गई कि युवती होकर भी वे सीधी खड़ी नहीं हो पाती थी। यहाँ बताया है कि वह जब ससुराल आई यानी राजेंद्र बाबू के यहाँ आई तब बालिका वधू के रूप में, यानी बचपन तब उस जमाने में छोटे यानी बारह तेरह साल में ही लड़कियों की शादी हुआ करती थी, तो ऐसे छोटे उम्र में ही उनकी शादी हो गई थी और ससुराल राजेंद्र बाबू के घर आने के बाद वह यहाँ सम्राट जमींदार परिवार की परंपरा यानी राजेंद्र बाबू का परिवार जो पहले जमींदार था यानी किसान परिवार था, उनके यहाँ यह परंपरा थी कि बहू को सभी के सामने, घर की बहू जो है उसे सबके सामने आने की परमिशन नहीं हुआ करती थी। वह और छोटी थी और इसीलिए उन्हें एकासन यानी एक ही जगह पर बैठना पड़ता था। वह घंटों तक सिर नीचा करके, सिर ऊंचा भी उस समय ज़माने में समाज की जो परि परिस्थिति थी या जो परंपराएं थी उसे संभालते हुए उन्हें वैसे बैठना पड़ता था। उस रूढ़ी के अनुसार वहीं पर एक जगह बैठने बैठने से उनकी रीढ़ की हड्डी यानी बैकबोन जो है वह इस प्रकार झुक गया था कि युवती, यानी वो बड़ी होने के बाद युवती होने कर भी वह सीधी खड़ी नहीं हो पाती थी, क्योंकि हमेशा झुककर ही बैठना पड़ता था, सिर नीचा किए। अब यहाँ तस्वीर में भी आप देख सकते हैं कि उनके साथ रहते हुए वह बिल्कुल सीधी खड़ी नहीं है, वह उनकी रीढ़ की हड्डी थोड़ी सी झुकी हुई है। तो ये सारी बातें, यह सब उन्होंने परंपराओं को संभाला था। बालिकाओं के संबंध में राजेंद्र बाबू का स्पष्ट निर्देश था कि वे सामान्य बालिकाओं के समान बहुत सादगी और संयम से रहें। वे खादी के कपड़े पहनती थी, जिन्हें वे स्वयं ही धो लेती थी। उनके साबुन, तेल आदि का व्यय भी सीमित था। कमरे की सफाई, झाड़ पोछ, गुरुजनों की सेवा आदि भी उनके अध्ययन के आवश्यक अंग थे। यहाँ बताया है कि उन्होंने छात्रावास में अपनी पौत्रियों को रखा, लेकिन राजेंद्र बाबू ने यह निर्देश, यह सूचनाएँ दी थी कि वे सामान्य बालिकाओं के समान बहुत सादगी यानी साधापन और संयम से रहे। यानी कहीं भी हम इतने बड़े व्यक्ति के या देश के कांग्रेस के अध्यक्ष, इतने बड़े ओहदे पर होने वाले मेरे दादाजी हैं, और ऐसे होने के बाद हम क्यों ऐसे सादगी साधारण रूप से रहे, हमारी सेवा के लिए बाकी के लोग आने चाहिए, ऐसा कहीं भी नहीं होना चाहिए। उन्होंने स्पष्ट निर्देश किया था कि वह संयम से रहें, यानी बाकी सामान्य बालिकाएँ जैसे उस हॉस्टल में उस में रहते हैं, वहाँ उन्होंने वैसे ही रहना है, बहुत ही सादगी से, यानी बहुत ही साधेपन से रहना है। वे खादी के कपड़े पहनती थी, यानी उस ज़माने में सभी खादी के कपड़े ज़्यादातर पहनते थे, स्वदेशी का स्वीकार था। तो कपड़े पहनती थी जो खादी के हुआ करते थे, जिन्हें वे स्वयं ही धो लेती थी, यानी अपने कपड़े खुद आपको ही वहाँ धोने हैं, वह अन्य कोई आपको कपड़े धोने के लिए मदद नहीं करेगा, वे खुद ही धोती थी। उनके साबुन, तेल आदि का व्यय भी सीमित था। व्यय यानी खत्म होना, साबुन भी लिमिटेड यानी इतना ही इस्तेमाल करना है, इसीलिए बहुत सारा इस्तेमाल करो ऐसे नहीं। यह साबुन है वह इतने दिन चलना चाहिए, तेल इतने दिन चलना चाहिए, ये भी उन्हें रिस्ट्रिक्शन थे। उनके लिए वह बताया गया था कि इतना ही, यह ऐसे ही इस्तेमाल करना चाहिए। यानी किस प्रकार के संस्कार हैं। नहीं तो हम आज क्या करते हैं कि मिला कि उसका व्यय कितना होता है, वह खराब होता है, जैसे पानी, वह भी हम कितना व्यय उसका करते हैं, कितना खराब करते हैं। कभी कभी नल खुला छोड़ते हैं, हाथ धो रहे हैं, पानी जा रहा है, यह भी करते हैं। घर की कई ऐसी चीज़ें जिसका हम व्यय करते हैं, बहुत बार हमारे घर का खाना बच जाता है जो फेंक दिया जाता है, अच्छा नहीं लगा इसीलिए ये नहीं चाहिए, ऐसे होता है। कपड़े भी, कई अच्छे अच्छे कपड़े अपने वैसे ही फेंक देते हैं या वैसे ही रह जाते हैं, वह हम बार बार पहनते नहीं हैं। तो ये सारी बातें जो है उन्होंने अपने साथ साथ अपने पौत्रियों पर भी उसके संस्कार किए थे कि ये उतना ही होना चाहिए, उतने में ही आपको इतने दिन चलाने हैं। और ये जब होता है तभी धीरे धीरे सभी बातें आपको अवगत होती है या आप उस मोड़ पर आगे जीवन में उसकी आदतें अच्छी हो जाती हैं। कमरे की सफाई, झाड़ पोछ, गुरुजनों की सेवा आदि भी उनके अध्ययन के अवश्य आवश्यक अंग थे। यहाँ बताया कि उनके खुद के कमरे की सफाई, झाड़ पोछा उन्होंने ही करना है, साथ ही गुरुजनों की सेवा भी करनी है। वह उनके अध्ययन के आवश्यक अंग थे, यानी वह पढ़ाई में ही है कि यह भी आपको आना चाहिए, खुद के काम खुद करो, साथ में ही गुरुजनों की सेवा भी करनी है। यह गुरुकुल की परंपरा जो थी वह प्राचीन गुरुकुल की परंपरा, यानी गुरु के घर में जाकर रहते थे तब वह उसी प्रकार से परंपराएँ चलती थी। और यही बात यहाँ बताई है कि किस तरह से वे सारे काम खुद करने चाहिए। ऐसे संस्कार, ऐसे निर्देश राजेंद्र बाबू ने महादेवी वर्मा जी को देकर रखे थे कि इनसे सभी काम वह होने चाहिए, कहीं भी इन्हें स्पेशल है ऐसी ट्रीटमेंट या ऐसे उनके साथ व्यवहार नहीं होना चाहिए। ये जो बातें हैं वह महत्वपूर्ण है। राजेंद्र बाबू का इसी में जो बड़प्पन है वह दिखाई देता है। उन्होंने उस समय स्वतंत्रता संघर्ष के सैनिकों का गंतव्य जेल ही रहता था। अतः प्रायः किसी की पत्नी, किसी की बहन, किसी की बेटी विद्यापीठ के छात्रावास में आ उपस्थित होती थी। देश स्वतंत्र होने के उपरांत उनमें से कुछ दिल्ली चली गई और कुछ विशेष योग्यता प्राप्त करने के लिए अंग्रेजी विद्यालयों में भर्ती हो गई। केवल राजेंद्र बाबू अपवाद रहे।
उनके भारत के प्रथम राष्ट्रपति हो जाने के उपरांत मुझे स्वयं उनकी पौत्रियों के संबंध में चिंता हुई। उनका स्पष्ट उत्तर मिला, महादेवी बहन, दिल्ली मेरी नहीं है, राष्ट्रपति भवन मेरा नहीं है। अहंकार से मेरी पौत्रियों का दिमाग खराब न हो जाए, तुम केवल इसकी चिंता करो। वे जैसे रहती आई है उसी प्रकार रहेगी। कर्तव्य विलास नहीं, कर्मनिष्ठा है। यहाँ बताया है कि उस समय यानी स्वतंत्रता पूर्व काल में स्वतंत्रता संघर्ष के कारण सैनिकों के संघर्ष के सैनिकों का गंतव्य जेल ही रहता था, यानी गंतव्य यानी जाना। कई आंदोलन होते थे और आंदोलन होने के बाद जो स्वतंत्रता सेनानी थे, जो आंदोलन कर रहे थे, ऐसे कई सैनिकों को जो नेता लोग, सामान्य जनता तो उनके साथ थी, लेकिन जो नेता, जो नेतृत्व करने वाले ऐसे लोग थे, उनके बार बार अंग्रेज उन्हें पकड़कर जेल में डालते थे। तो वह उनका गंतव्य यानी जाने का स्थान जेल ही रहता था। अतः प्रायः किसी की पत्नी यानी ऐसे जेल में जाने के बाद बहुत सारे उनकी पत्नी, किसी की बहन, किसी की बेटी विद्यापीठ के छात्रावास में उपस्थित होती थी, यानी विद्यापीठ में, महादेवी वर्मा जी के विद्यापीठ में वहाँ रहने के लिए आते थे और वहाँ वे आकर अपने आप को सुरक्षित मानते थे, तो वहाँ उपस्थित होती थी। देश स्वतंत्र होने के उपरांत उनमें से कुछ दिल्ली चली गई, यानी देश स्वतंत्र हुआ उसके बाद जो वहाँ पढ़ने के लिए वहाँ आती थी, रहने के लिए आती थी, उसमें से कुछ दिल्ली चली गई, क्योंकि बहुत सारे नेता बाद में दिल्ली में रहने गए तो वहाँ चली गई। कुछ विशेष योग्यता प्राप्त करने के लिए अंग्रेजी विद्यालयों में भर्ती हो गई। कुछ नेताओं ने अपने विशेष योग्यता आगे की अच्छी पढ़ाई करने के लिए अंग्रेजी विद्यालयों में उन्हें भर्ती कराया गया। केवल राजेंद्र बाबू उसमें अपवाद रहे, यानी बाकी कई नेताओं ने अपने अपने बच्चियों को, बहनों को, जो भी है, उन्हें अच्छे अच्छे विद्यालयों में या या वहाँ भर्ती किया, दिल्ली में बुला लिया, क्योंकि दिल्ली में उनके मकान हो गए। केवल राजेंद्र बाबू ही अपवाद रहे, उन्होंने इसका कहीं भी लाभ नहीं उठाया। यानी क्या, राजेंद्र बाबू जो है वह भारत स्वतंत्र होने के बाद जो राष्ट्रपति का उनकी बात यह कही जाती है कि वे प्रथम राष्ट्रपति बने अपने भारत के। लेकिन राष्ट्रपति को जो मानधन मिलता था, यानी वेतन, उसे मानधन कहा जाता है। तो वह मानधन जो मिलता था उसमें से केवल एक रुपया लेते थे। और बाकी सारी जो पूंजी थी, जो बाकी के पैसे थे, उन्हें जो मिलते थे, वह राष्ट्र के संपत्ति में दान करते थे। हालाँकि उनकी जो स्थिति थी, वह बहुत अमीर हो गए थे, ऐसे नहीं। लेकिन वह कहते थे कि मेरा राष्ट्र गरीब है, मेरे राष्ट्र की जनता गरीब है, उन्हें पैसे की ज़रूरत है। राष्ट्र अभी अभी अपना भारत स्वतंत्र हुआ है, कई कार्य है और उसके लिए पैसों की आवश्यकता है। और इसीलिए केवल एक रुपया लेकर वह सारा पैसा जो है वह दान देते थे, भारत के संपत्ति में उसे दे देते थे। इतना महान कार्य ऐसे राष्ट्रपति से हुआ है कि वे पैसे के कई लालची नहीं थे। उन्होंने कई यहाँ बताया कि अब राष्ट्रपति हो जाने के बाद वह तो अपने पौत्रियों को कहीं भी एडमिशन करा सकते थे, कहीं भी आसानी से रह सकते, रख सकते थे। राष्ट्रपति भवन इतना बड़ा है तो उसमें वह रहने के लिए क्या कमी, कितने सारे नौकर चाकर सब कुछ वहाँ मिल जाता था। हो सके तो वहाँ पढ़ाई के लिए उनके लिए शिक्षक आ सकते थे, इतना हो सकता था। लेकिन उन्होंने यहाँ बताया है कि वे अपवाद रहे। उनके प्रथम राष्ट्रपति हो जाने के उपरांत मुझे स्वयं उनकी पौत्रियों के बारे में चिंता हुई कि अब इतने बड़े ओहदे पर है तो इनका क्या किया जाए, क्योंकि सभी तो गए, अब ये है, इसीलिए महादेवी वर्मा को चिंता हुई। उनका स्पष्ट उत्तर मिला, राजेंद्र बाबू का उत्तर उन्हें मिला, महादेवी बहन, दिल्ली मेरी नहीं है, राष्ट्रपति भवन मेरा नहीं है। यानी वह यह जानते थे कि मैं हमेशा के लिए राष्ट्रपति बनने वाला, रहने वाला नहीं हूँ, या इस पद पर अन्य बाद में आएंगे। यह राष्ट्रपति जब तक मैं हूँ तब तक यह भवन है, इसीलिए दिल्ली में मैं हमेशा के लिए रहने वाला नहीं हूँ और इसीलिए दिल्ली मेरी नहीं है, राष्ट्रपति भवन मेरा नहीं है। फिलहाल मैं उसमें रहता हूँ लेकिन वह मेरा नहीं है। अहंकार से मेरी पौत्रियों का दिमाग खराब न हो जाए, यानी उन्हें अहंकार इतना बड़ा राष्ट्रपति भवन जो है वह इतना बड़ा राष्ट्रपति भवन हो जाने के बाद उसमें यह जब रहने आएंगी तो उनका दिमाग खराब नहीं होना चाहिए, अहंकार उनके अंदर आ जाएगा। मनुष्य के अंदर अहंकार तुरंत आ जाता है।
कुछ जरा सा प्राप्त हुआ कि उसका घमंड उनमें आ जाता है। और यह बात मेरे पौत्रियों के दिमाग में न आए। हम समाज में देखते हैं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास पहले कुछ नहीं था, जब अचानक बहुत सारे पैसे आ जाते हैं तो अहंकार आ जाता है। वह अपनी अमीरी किस तरह से दिखाऊं या अपने पद का इस्तेमाल करके मैं किस किस को कैसे कैसे उसका जोर दिखाऊं, अपना रुतबा दिखाऊं, यह करने वाले लोग आज कई जगह दिखाई देते हैं समाज में। लेकिन इन्होंने कहा है, या कई बार हम अखबारों में पढ़ते हैं, इनके पुत्र इस व्यक्ति के बड़े, इस व्यक्ति के पुत्र या उनके घर के यहाँ होटलों में या कहीं और जाकर दंगा मस्ती की है, ऐसी बातें भी, यानी वह अहंकार होता है कि मेरा कौन क्या बिगाड़ेगा। ये जो बात है वह मेरे पौत्रियों के दिमाग में ना आ जाए, तुम केवल इसकी चिंता करो, यानी वह बिगड़ न जाए यह चिंता करो, ये चिंता मत करो कि उन्हें कहाँ रखा जाए या कैसे होगा। वे जैसे रहती आई है उसी प्रकार रहेगी, यानी अब तक जैसे रहती आई है सामान्य रूप से वैसे ही रहेगी। कर्तव्य विलास नहीं, कर्मनिष्ठा है। यानी कर्तव्य कितना सुंदर वाक्य है कि कर्तव्य विलास नहीं, कर्मनिष्ठा है। आपका कर्तव्य जो है वह विलासी वृत्ति का नहीं, कर्मनिष्ठा, कर्म पर निष्ठा होनी चाहिए। जो मैं कार्य कर रहा हूँ वह यहाँ देशभक्ति उनकी कि ये देश के लिए कार्य कर रहा हूँ, यह पद जो मिला है मैं सेवक हूँ राष्ट्र का, और वह राष्ट्र की सेवा करना मेरा जो कार्य है वह मेरे हाथों से सही रूप से होना चाहिए, और इसीलिए उस कर्म पर निष्ठा होनी चाहिए। उसमें कहीं भी कोई भी गलत कार्य न हो यह देखना चाहिए। यह नहीं होना चाहिए कि मेरे पास अब पद है उसका मैं लाभ क्यों न उठाऊं। यह बात उन्होंने जानी और यही बात उन्होंने कही है कि मेरे बेटियों को भी जो पौत्रियां हैं उनके दिमाग में यही बात होनी चाहिए, और इसीलिए वह अपने कर्तव्य से न चूके, वह अपने कर्तव्य पथ पर चले। ये बात उन्होंने यहाँ बताई है। और वह उन्होंने यानी कहीं भी भारत स्वतंत्र होने के बाद भी उन्होंने कौन सा भी लाभ उससे नहीं उठाया। उसके आगे का पक्ष जो है वह हम अगले तासिका में देखेंगे। उससे पहले जो आपका दसवीं के लिए सिलेबस जो कट किया गया है ट्वेंटी फाइव परसेंट, उसमें से जो लेसन है वह मैं बताता हूँ।
जो लेसन है पहली इकाई में से दो लघु कथाएँ और आठवीं कविता जो है कर्मवीर, यानी सातवां और आठवां पाठ जो है वह कट किए गए हैं इस साल आपको दसवीं के लिए। यानी ऊपर के जो पांच पाठ है, यानी अनोखे राष्ट्रपति तक ये सारे पाठ हैं। छः जो पठनार्थ है उस पर कोई भी प्रश्न बोर्ड में नहीं आता। इस साल दो लघु कथाएं और कर्मवीर यह पाठ कट किए गए हैं, उस पर भी प्रश्न नहीं आएंगे। और दूसरी इकाई जो है उसमें से दो गज़लें, चौथी जो कविता गद्य है दो गज़लें वह नहीं है। और सातवां प्राकृति प्रकृति संवाद यह जो है ललित निबंध वह नहीं है। ऐसे दो पाठ पहले इकाई से और दो यानी दो कविता और दो पाठ कट किए गए हैं, टोटल चार, दो कविता दो पाठ, इस प्रकार से चार कट किए गए हैं जो आपके बुक में इस साल के लिए वह कट करके रखिए, यानी वह नहीं होंगे परीक्षा के लिए। बाकी सिलेबस पूर्ण होगा। धन्यवाद।